जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आज हम लेकर के आ चुके हैं हिंदी साहित्य का और एक बेहतरीन पुरस्कार जिससे आपके आने वाले एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जिसका नाम है बिहारी पुरस्कार। तो आज हम दोस्तों बिहारी पुरस्कार के बारे में बेहतरीन ढंग से देखेंगे कि कब किसको दिया गया है और किस रचना के लिए दिया गया है और ये पुरस्कार किसे दिया जाता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। उसके पहले बता दें कि चैनल पर अगर पहली बार हैं तो चैनल सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा और बेल आइकन अवश्य प्रेस करिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर हम बिहारी पुरस्कार की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है कि इसकी स्थापना कब हुई थी। तो अगर हम स्थापना की बात करें तो याद होना चाहिए आपको, इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानबे में हुई थी। ठीक, कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यानबे में। और किस फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है पुरस्कार? तो याद रखना के के बिरला फाउंडेशन। कौन सा फाउंडेशन है? तो के के बिरला फाउंडेशन। और एक चीज यहीं पर हम आपको और याद कराना चाहेंगे कि दोस्तों बिहारी पुरस्कार के साथ साथ आपको पता होगा vyas samman, क्या दोस्तों? vyas samman, और vyas samman के अलावा एक और पुरस्कार है सरस्वती सम्मान। क्या? सरस्वती। तो तीनों के तीनों दोस्तों के के बिरला फाउंडेशन द्वारा ही दिए जाते हैं। और तीनों की स्थापना कब हुई थी? सन उन्नीस सौ इक्यानवे में। याद रखेंगे कौन कौन से? बिहारी पुरस्कार, vyas samman, सरस्वती सम्मान, तीनों के तीनों किस के द्वारा दिए जाते हैं? तो के के बिरला फाउंडेशन द्वारा। और कब से? तो उन्नीस सौ इक्यानवे से। चलिए अब देखते हैं कि बिहारी पुरस्कार की राशि कितनी है। तो आपको पता होना चाहिए ढाई लाख, या फिर हम कहना चाहें तो दो लाख पचास हजार रुपए मिलते हैं नगद, और प्रशस्ति पत्र और पट पट्टिका दोस्तों दी जाती है। ठीक है, अब देखिए इसका नाम बिहारी क्यों पड़ा, तो आपको पता होना चाहिए कि एक बहुत ही प्रसिद्ध रीत कवि के रीतकालीन कवि थे दोस्तों, जिनका नाम था बिहारी जी। आपको पता होगा इन्होंने मात्र एक ही रचना लिखी थी बिहारी सतसई, और इतने ज्यादा फेमस हो गए थे दोस्तों जिसका कोई जवाब नहीं है। ठीक है, तो बिहारी जी के नाम पर ही इसका नाम बिहारी पुरस्कार पड़ा है। और ये प्रदान किसको किया जाता है? एक चीज याद रखेंगे कि केवल और केवल राजस्थानी लेखकों को यह पुरस्कार दिया जाता है। किसको? राजस्थानी लेखकों को ही ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है। एक चीज नोट लगा के लिख लीजिएगा कि दोस्तों ये हर साल राजस्थानी लेखक द्वारा पिछले दस वर्षों में प्रकाशित हिंदी या राजस्थानी में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया था। मतलब अगर कोई भी रचना, समझिएगा, कोई भी रचना मान लिया 2010 में प्रकाशित हुई है तो 2020 तक दोस्तों उसे कभी भी दिया जा सकता है, यानी 10 वर्षों के, है ना, 10 वर्षों के अंतर्गत प्रकाशित जो भी राजस्थानी भाषा में या फिर हिंदी में दोस्तों प्रकाशित रचनाओं के लिए दिया जाता है। ठीक है, तो बिल्कुल अच्छे से याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये केवल और केवल राजस्थानी, जो राजस्थान के लेखक है उन्हीं को दिया जाता है। और कब कब से शुरुआत हुई, तो उन्नीस सौ इक्यानवे शुरू हुई है। किसके द्वारा दिया जाता? के के बिरला फाउंडेशन द्वारा। वही फाउंडेशन है जिसके द्वारा व्यास सम्मान और सरस्वती सम्मान भी प्रदान किया जाता है। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों कि पहला पुरस्कार किसको दिया गया। बिहारी पुरस्कार सबसे पहला किसको दिया गया, प्रथम बिहारी सम्मान से सम्मानित किसे किया गया है, तो याद रखेंगे डॉक्टर जयसिंह नीरज जी को। किसको? डॉक्टर जयसिंह नीरज जी को दोस्तों। और काव्य संकलन उनका कौन सा था जिसके लिए यह पुरस्कार दिया गया, तो थाड़ी का आदमी दोस्तों, बिल्कुल अच्छे से याद रखेंगे। और बात करते हैं सबसे नवीनतम, क्या सबसे नवीनतम दोस्तों किसको मिला है, तो मोहन कृष्ण बोहरा जी को 2020 का। कौन सा? 2020 का दोस्तों किसको मिला है, तो मोहन कृष्ण बोहरा जी को मिला। और इनकी आलोचना यानी कि रचना कौन सी थी जिसके लिए इन्हें दिया गया, तो मोस्ट से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रख लेना, तस्लीमा संघर्ष और साहित्य। देखिए ऐसे पूछा जा सकता है कि तस्लीमा संघर्ष और साहित्य किसकी रचना है, तो मोहन कृष्ण बोहरा जी की। और इसके लिए कौन सा पुरस्कार मिला है, आपको क्वेश्चन आ सकता है कि तस्लीमा संघर्ष और साहित्य के लिए कौन सा पुरस्कार मिला है, तो दोस्तों बता देना 2020 का बिहारी सम्मान से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो नवीनतम किसको मिला है, तो मोहन कृष्ण वर्मा बोहरा जी को। और पहला किसको दिया गया है दोस्तों, तो जय सिंह नीरज जी को। ठीक है, चलिए याद रखेंगे बिल्कुल अच्छे से। देखिए बिहारी से बोहरा याद रखना, बिहारी बोहरा दोस्तों तीनों के तीनों एक ही सेंटेंस है। ठीक है, जैसे बिहारी लिखते हैं उसी तरह से बा और हा और रा आता है, उसी प्रकार से दोस्तों बोहरा भी लिखेंगे। तो इस तरह से याद रखेंगे कि बिहारी सम्मान किसको मिला है, बोहरा जी को मिला। ठीक है, और तस्लीमा आप जानते हो, तस्लीमा नसरीन जिसकी कौन सी पुस्तक है दोस्तों, लज्जा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद ये भी रख लेंगे कि लज्जा किसकी है दोस्तों, तस्लीमा नसरीन की दोस्तों, बांग्लादेशी है। ठीक है, चलिए अब दोस्तों हम देखेंगे पूरी सूची देखेंगे किसको कब दिया गया है। ठीक है, किसको कब दिया गया है एक बार शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, वीडियो को। तो देखिए बिहारी पुरस्कार से सम्मानित सूची कौन कौन सी है, देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे में पहला दिया गया, आपको पता है स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई, तो उन्नीस सौ इक्यानवे में पहला बिहारी पुरस्कार दिया गया किसको, जय नीरज, जय सिंह नीरज जी को दिया गया। और किसके लिए, ठाड़ी का आदमी के लिए। ठीक है, तो याद रखेंगे। दूसरा दोस्तों उन्नीस सौ बानवे में प्रदान किया गया किसको, नंद चतुर्वेदी को। और किस रचना के लिए, तो यह समय मामूली नहीं, किसके लिए, यह समय मामूली नहीं के लिए दोस्तों। वही बात करते हैं उन्नीस सौ में किसको दिया गया? तो हरीश भादानी जी को दिया गया पितृकल्प के लिए। किसके लिए? पितृकल्प के लिए दोस्तों। और याद रखेंगे उन्नीस सौ चौरानबे में नंद किशोर आचार्य जी को मिला है रचना के समय के लिए। और दोस्तों इन्हीं को व्यास सम्मान भी दिया गया है, है ना, छीलते हुए अपनों को। दोस्तों याद रखिएगा, इन देखिए ये चीज आपको इंपॉर्टेंट लगे तो उसे आप नोट पॉइंट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। नंद किशोर आचार्य जी को रचना का समय के लिए दिया गया, ठीक है। वहीं उन्नीस सौ पंचानवे में हमीदुल्ला जी को मिला है, उनकी रचना है हर बार के लिए, ठीक है। और छियानबे का यानी उन्नीस सौ छियानबे में किसको दिया गया? तो विजेंद्र जी को दिया गया है ऋतु का पहला फूल के लिए। किसका? ऋतु का पहला फूल के लिए। और सत्तानबे में दोस्तों ऋतुराज जी को मिला है। किसको? ऋतुराज जी को मिला, उनकी रचना है सूरत निरत के लिए। और वही बात करते हैं उन्नीस सौ अट्ठानबे की, तो किसको? विशंभर नाथ उपाध्याय जी को। किसके लिए? विश्वबाहु परशुराम। किसके लिए? विश्वबाहु परशुराम के लिए। और प्रभा खेतान दोस्तों ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, प्रभा खेतान इनको दोस्तों मिला है पीली आंधी के लिए। किसके लिए? तो पीली आंधी के लिए प्रभा खेतान जी को उन्नीस सौ निन्यानवे का बिहारी सम्मान से सम्मानित किया गया है। चलिए आगे देखते हैं, सन 2000 का किसको मिला? तो बशीर अहमद मयूख को मिला है। किसके लिए? अवधू अनहद नाद सुने। किसके लिए? अवधू अनहद नाद सुने दोस्तों किसको दिया गया? बशीर अहमद खान को, ठीक, सॉरी बशीर अहमद मयूख जी को। वहीं 2001 को किसको दिया गया? कल्याण मल जी को दिया गया है। किसके लिए? वागद्वार के लिए। और 2002 को किसको मिला है? तो विजय दान देथा को। किसके लिए? सपन प्रिया के लिए, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं दोस्तों, अगला है 2003 में दोस्तों ये पुरस्कार 2003 में वितरित नहीं किया गया है, याद रखेंगे, पूछा जा सकता है कब कब नहीं दिया गया, 2003 और 2005 में नहीं दिया गया। 2004 में किसको दिया गया? तो मरुधर मृदुल को, रचना है आसपास। और 2005 में फिर से ये नहीं दिया गया, तो याद रखेंगे दो बार अभी तक ये प्रदान नहीं किया गया है, 2003 और 5 को। चलिए अलका सारावगी मोस्ट से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, इनकी रचना कौन सी? शेष कादम्बरी के लिए मिला है बिहारी पुरस्कार, ठीक, अलका सरावगी को दोस्तों मिला है शेष कादम्बरी के लिए। और 2007 का मिला है यशवंत व्यास जी को कॉमरेड गोडसे के लिए। किसके लिए? कॉमरेड गोडसे के लिए, याद रखेंगे। और वहीं 2008 का मिला है नंद भारद्वाज को, किसके लिए? हरि दूब का सपना। किसके लिए? हरि दूब का सपना। 2009 का किसको मिला है? तो हेमंत शेष जी को मिला है जगह जैसी जगह। किसके लिए? जगह जैसी जगह के लिए। और 2010 का मिला है गिरधर राठी जी को अंत के संशय के लिए। किसके लिए? अंत के संशय के लिए। वही बात करते हैं 2011 का, तो अर्जुन देव चारण को मिला है घर तो एक नाम है भरोसे रहो, है ना, तो इसके लिए मिला है अर्जुन देव चारण जी को। वही बात करते हैं 2012 का, तो हरि राम मीणा जी को दिया गया है धूणी तपे तीर के लिए, धूणी तपे तीर के लिए दोस्तों। और वहीं अगर हम बात करना चाहें 2013 का, तो चंद्र प्रकाश देवल को मिला है हिरणा मून साधवन चरणा, ठीक है, इसके लिए। और दोस्तों 2014 को मिला है ओम थावनी को, तो मोहनजोदड़ो के लिए, मोहनजोदड़ो आप समझते होंगे, ठीक है, तो मोहनजोदड़ो के लिए दोस्तों मिला है किसको? ओम थानवी को दोस्तों 2014 का। वही 2015 की बात करते हैं तो भगवती लाल व्यास को किसके लिए? कथा सुन आए आवे है शब्द, ठीक, किसके लिए? कथा सुन आवे है शब्द के लिए। और 2016 का सत्यनारायण को मिला है ये एक दुनिया के लिए, किसके लिए? ये एक दुनिया के लिए। और 2017 का मिला है विजय वर्मा जी को लोकावलोकन के लिए, किसके लिए? लोका अवलोकन के लिए, ठीक है। तो याद रखेंगे 2017 का विजय वर्मा लोका अवलोकन के लिए। वहीं 2018 की बात करते हैं तो मनीषा कुलश्रेष्ठ को दोस्तों स्वप्न पास के लिए। और 2019 का आयदन सिंह भाटी को किसके लिए? आंख हियेला हियरा हरियल सपना, ठीक है। और 2020 जो नवीनतम है दोस्तों किसको मिला है? तो मोहन कृष्ण बोहरा को। ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तस्लीमा संघर्ष और साहित्य के लिए आलोचना है, याद रखेंगे। और दोस्तों किसी प्रकार के PDF के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं जिसका नाम है Gyan RBL ऑफिशियल, ठीक है। यहाँ पर आपको PDF मिल जाएगी, ठीक है, तो ज्वाइन कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में आने वाले बहुत सी चीजें आपको दोस्तों उसी टेलीग्राम पे आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए एक चीज और आपको बता दें दोस्तों, ये हमारी चार ई बुकें हैं, अगर आप इन्हें परचेस करना चाहते हैं, पूरा हिंदी साहित्य का इतिहास, इसमें आप सभी सभी प्रकार के आपको पुरस्कार मिल जाएंगे और पूरी हिंदी साहित्य इतिहास होगा सभी एग्जाम के लिए, ठीक है। और यह है दोस्तों सामान्य हिंदी का, और यह है हिंदी बोली का, और यह पत्र लेखन का। अगर इन्हें परचेस करना है दोस्तों आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, वहां जाकर के आप परचेस कर सकते हो दोस्तों। ये ई बुक होंगी PDF के रूप में, ठीक है, कहीं ये मत सोचिएगा आपको बुक मिलेगा दोस्तों, ये ई बुक है, ठीक है, और न्यूनतम कास्ट पे है, ठीक है। इसका पचास रुपये मूल्य है दोस्तों, पचास रुपये इसका, पच्चीस इसका और पच्चीस इसका, जो भी चाहे आप परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों चल चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो शेयर कर दीजिएगा, अगर अच्छा लगा तो हमें जरूर बताइएगा। Thank you, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।